दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि आप अपने gmail और गूगल अकाउंट का पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप भी अपने gmail का पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों चलिए जानते हैं। दोस्तों उसके लिए आपको सबसे पहले gmail application के अंदर आना पड़ेगा और gmail application तो हर एक का मोबाइल पर तो रहता ही है। तो ये रही guys Gmail application, simple Gmail application के अंदर चले जाना है। आने के बाद गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस यहाँ इस कोने में जो है थ्री डॉट नजर आ रहा है, तो सिंपल आपको करना क्या है, इस थ्री डॉट पे क्लिक। क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपल आपको कर देना है सेटिंग्स पे क्लिक। सेटिंग्स पे जैसे क्लिक करते हो गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस जिस भी आ, gmail का पासवर्ड चेंज करना है उस पर क्लिक कर देना। जैसे क्लिक करते हो गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस ऊपर में एक ऑप्शन मिल जाएगा क्या, मैनेज your Google account. तो सिंपल आपको करना है क्या, मैनेज your Google account पे क्लिक। क्लिक जैसे करते हो गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखने को मिलेगा। ठीक है गाइस, ये रही गाइस यहाँ पे आ गया है। उसके बाद जो है आपको करना क्या है कि करना इस, इस तरह से स्लैश करना है, इस तरह से स्लैश करना है। सिंपल आपको आ जाना है कहाँ, सिक्योरिटी के अंदर। ठीक है गाइस, ये जो ब्लू आइकन दिखाई दे रहा है गाइस वो ब्लू आइकन जो है सिक्योरिटी के अंदर, सिक्योरिटी के अंदर आना चाहिए। ठीक है गाइस, आने के बाद गाइस यहाँ पे जो है कुछ इन्फॉर्मेशन नीचे पे शो हो रही है, तो सिंपल आपको सिक्योरिटी के अंदर आ जाना है। आने के बाद गाइस सिंपल आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा क्या, पासवर्ड का। तो सिंपल आपको करना क्या है कि जैसे कि गाइस लिखा हुआ है क्या, साइन इन इनटू गूगल, ठीक है, नीचे पे पासवर्ड। तो सिंपल आपको इस एरो पे पासवर्ड के बगल पे एक एरो नजर आ रहा है, सिंपल आपको एरो पे क्लिक कर देना है। एरो पे जैसे क्लिक करते हैं गाइस ये रिडायरेक्ट कर देगा गूगल अकाउंट पे और यहाँ पर जो है आपको जो पहले का पासवर्ड था गाइस वो पासवर्ड को आपको पहले फिल करना पड़ेगा। ठीक है गाइस, यहाँ पे कुछ लोडिंग हो रहा है, थोड़ा सा मेरा नेट स्लो है गाइस। ठीक है, तो यहाँ पर गाइस आपको करना क्या है कि यहाँ अपना पहले की पासवर्ड जो है यहाँ पर आपको शो करना पड़ेगा। अगर गाइस आपको पहले का पासवर्ड पता नहीं है तो सिंपल आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके न्यू पासवर्ड जो है जनरेट कर लेना है। अगर आपको पासवर्ड पता है तो सिंपल आपको यहाँ पर पहले का पासवर्ड जो है वो फिल कर देना, जैसे कि मैं फटाफट फिल कर देता हूँ गाइस। ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पर करना क्या है कि नेक्स्ट पे क्लिक करना है। याद रहे गाइस, अगर आपको पहले का पासवर्ड भूल गए हैं तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके न्यू पासवर्ड आपको जनरेट कर लेना है। तो अगर पासवर्ड पता है तो सिंपल पासवर्ड पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे करते हैं गाइस यहाँ पर आपको मांगेगा कि अब जो है आप न्यू पासवर्ड क्या रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर फिल करिए। ठीक है, यहाँ पे देख रहे हो गाइस यहाँ पे आ रहा है कि न्यू पासवर्ड आप यहाँ पर रखिए, क्या रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ठीक है, जैसे मैं रख लिया हूँ गाइस, उसके बाद जो है आ, मैं यहाँ फिर से क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, ठीक है गाइस, ये रही। ठीक है गाइस, और उसके बाद जो है चेंज पासवर्ड पे क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे करते हो गाइस, ये आपकी पासवर्ड जो है वो बिल्कुल चेंज हो गई है। देख सकते हो गाइस, यहाँ पे लिख, लिखा हुआ आ रहा है क्या, पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली। यहाँ पे आप देख सकते हो कि we keep your account protected. यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना और ऊपर में देख सकते हो गाइस, यहाँ ब्लू टिक लग गया है, पासवर्ड चेंज सक्सेसफुली। तो गाइस इस तरह से जो है आप अपने जीमेल अकाउंट का पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलना दोस्तों। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।